आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, here question given है study the information carefully and answer the questions given below. Six people Tarun, Charu, Visakha, Monika, Anko and Viraj are born in different years with the current base is taken as 2018. None of them is older than 90 year old. They like different fruit, apple, orange, grapes, cherry, mango, banana. Note given है the last two or reverse of the last two digit of the year in which a person is born can be the age of some other person. Like A is born in 1943 and age of B is denoted by the last two digit of the birth year of A, then B age will be either 34 or 43. Friends, question में गिवन है कि सिक्स पीपल हैं जो कि डिफरेंट ईयर्स को बॉर्न हुए हैं और अगर हम इनका करंट बेस लें तो वे है 2018। इनमें से कोई भी 19 ईयर ओल्ड नहीं है और इन्हें डिफरेंट फ्रूट्स पसंद हैं जैसे कि apple, orange, grapes, cherry, mango और Banana. नोट गिवन है कि लास्ट टू डिजिट या उसका रिवर्स लास्ट टू डिजिट जो है वह जिसमें कि एक पर्सन बॉर्न हुआ है वह दूसरे पर्सन की एज हो सकती है, जैसे कि ए बॉर्न हुआ है 1943 को, तो बी को हम इसकी लास्ट टू डिजिट, डिजिट 43 से अगर डिनोट करें तो बी की एज या तो 43 होगी या तो 34 होगी। आगे क्वेश्चन को रीड करने से पहले हम एक टेबल फॉर्म कर लेते हैं। ये हमने टेबल फॉर्म कर ली है। अब फर्स्ट वाले सेक्शन पे हम लिख लेते हैं पर्सन, देन सेकंड वाले पे लिखो हो जाएगा बर्थ ईयर, थर्ड वाले सेक्शन पे हम लिख देते हैं पर्सन की एज और फोर्थ वाले पे हो जाएगा कि कौन सा फ्रूट जो है वह पर्सन को लाइक है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे फ्रूट। अब अगर हम क्वेश्चन में गिवन पर्सन को देखें तो ये पर्सन जो हैं वह है Tarun, Charu, Visakha, Monika, Anko and Viraj. तो हियर हम मेंशन कर लेते हैं। सबसे पहले हम लिखते हैं Tarun को, देन गिवन है Charu, Visakha, Monika, Anko, तो यहाँ पर हो जाएगा Charu, Visakha, Monika, Anko और Viraj, तो यहाँ पर हुआ Monika, Anko एंड Viraj. ये पर्सन हो गए। अब अगर हम इनके रिगार्डिंग गिवन इंफॉर्मेशन को देखें तो here given है Tarun was born in 1983। The difference of age between Tarun and Charu is 21 year. तो अगर हम देखें तो Tarun की जो बर्थ ईयर गिवन है वह है 1983, तो Tarun का हम यहाँ पर लिखते हैं 1983। अब यह भी गिवन है कि Tarun और Charu की एज में 21 ईयर का डिफरेंस। तो अगर हम 1983 में प्लस 21 करते हैं तो जो नंबर फाइंड होगा वो होगा 2004। और अगर हम 1983 में 21 को माइनस करते हैं तो ईयर जो होगा वह हो जाएगा 1962। मीन्स Charu की जो बर्थ ईयर होगी या तो 2004 होगी या तो 1962 होगी। Visakha age is sum of the digit of the year in which Charu was born. अब Visakha की जो एज गिवन है वह सम ऑफ द डिजिट होगी जो कि चा-, Charu का बॉर्न ईयर होगा। The one who likes mango is 5 year elder to Visakha. तो अगर हम Charu की एज लेते हैं 1962 तो Visakha की एज जो होगी वह 1 प्लस 9 प्लस 6 प्लस 2 हो गया, मीन्स यह हो गया 18। तो ये हो गई Visakha की एज 18। अब यह भी गिवन है कि जिस पर्सन को Mango पसंद है वह 5 ईयर एल्डर है Visakha से, तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं जिस पर्सन को Mango पसंद होगा वह 5 ईयर एल्डर मीन्स इसकी एज होगी 23 ईयर। Then given है Anko age is either the last two digit or reverse of the last two digit of the year in which the person who likes mango was born. Means जिस पर्सन को Mango पसंद है वह जिस ईयर को बॉर्न हुआ होगा उसकी लास्ट टू डिजिट का रिवर्स या फिर लास्ट टू डिजिट जो होगी वह हो जाएगी अंकों की age. Only one person is elder to Anko and Visakha likes apple. Means अगर हम बात करें कि केवल वन पर्सन है जो कि एल्डर है अंकों से और Visakha को apple पसंद है, तो यहाँ पर अगर हम देखें तो apple हम लिख देते हैं Visakha के लिए। The one likes cherry is younger to Anko. Means जिसे Cherry पसंद है वह अंकों से यंगर है। The difference between Viraj and the one who like cherry is 24 year. The one who like banana was born is an even year. The one who likes orange is younger to one who likes grapes. Both is odd number of years. Monika is younger than Viraj. अब क्योंकि हमने Visakha की एज 18 ईयर फाइंड की है और क्वेश्चन में बेस गिवन है 2018, तो इस पे जब हम 18 माइनस करेंगे तो ईयर आ जाएगा 2000। मीन्स अगर हम Visakha के लिए ईयर की बात करें तो यह ईयर हो गया 2000। अब क्वेश्चन में गिवन है कि जिस पर्सन को Mango पसंद है वह 5 ईयर एल्डर है Visakha से। मीन्स जिस पर्सन को Mango पसंद होगा वह 5 ईयर एल्डर मीन्स 2000 पे जब हम 5 माइनस करेंगे तो 1995 इसका बॉर्न ईयर आ गया। अंकों की एज जो है वह लास्ट टू डिजिट बताई गई है या इसकी रिवर्स लास्ट टू डिजिट होगी जिस पर्सन को Mango पसंद है उसके बॉर्न ईयर के। मीन्स अगर हम देखें तो यहाँ पर अंकों की एज जो होगी वह 95 ईयर तो होगी नहीं एज it is अगर हम लास्ट टू डिजिट लें, क्योंकि क्वेश्चन में गिवन है कि पर्सन जो है वह 90 इयर्स ओल्डर है, मीन्स इसका रिवर्स 59 ईयर एज हो जाएगी अंकों की। तो हम यहाँ पर अंकों की एज जो है वह लिख लेते हैं 59 ईयर। और इस अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो इसका जो ईयर ऑफ सेशन होगा वह हो जाएगा 1959। देन गिवन है केवल वन पर्सन जो है वह यह एल्डर है एंको, और वह पर्सन जिसे चेरी पसंद है वह यंगर है अंकों से। डिफरेंस जो है Viraj की एज और उस पर्सन जिसे चेरी पसंद है 24 ईयर। तो अगर हम Viraj की एज को लेते हैं 80 ईयर, तो इस अकॉर्डिंग वह पर्सन जिसे चेरी पसंद है उसकी एज का जो डिफरेंस होगा Viraj से वह 24 ईयर होगा। मीन्स वह पर्सन जिसे चेरी पसंद है वह 56 ईयर होगा, क्योंकि अगर हम 80 में 24 को माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 56 ईयर। जिस पर्सन को बनाना पसंद है उसका बॉर्न ईयर जो है वह इवन है, तो अगर हम देखें तो 2018 पे अगर हम माइनस 80 करते हैं तो जो हमें सेशन फाइंड होगा वह होगा 1938। मीन्स Viraj का जो ईयर हो गया वह हो गया 1938। और क्योंकि यह इवन ईयर है इसलिए Viraj को जो fruits पसंद होगा वह होगा बनाना।
जिस पर्सन को Orange पसंद है वह यंगर है उस पर्सन से जिसे Grapes पसंद है, और दोनों के जो ईयर हैं वह odd नंबर पे हैं। अब अगर हम देखें तो 1995 यह रिमेनिंग है, तो यहाँ पर हम 1995 लिखेंगे और इस पर्सन की एज हो जाएगी 23 ईयर और इसे Mango पसंद होगा। अब अगर हम रिमेनिंग fruits में देखें तो रिमेनिंग fruits पे Cherry, Orange and Grapes है। अब अगर हम Cherry वाले पर्सन की एज देखें तो ये हमने 56 ईयर फाइंड की है। 2018 के अकॉर्डिंग जिस पर्सन का बर्थ 1962 होगा उसकी एज होगी 56 ईयर और उसे पसंद होगा Cherry. अब क्योंकि Orange और Grapes पे बताया गया है कि जिसे Orange पसंद है वह यंगर है, तो अगर हम एज में देखें तो 1959 एंड 1983 रिमेनिंग है, तो क्योंकि जिसे Orange पसंद है वह यंगर है, मीन्स यहाँ पर Tarun को हो जाएगा Orange पसंद और Anko को हो जाएगा Grapes. और अगर हम एज देखें तो 1983 की अगर हम 2018 से डेट देखेंगे तो वह हो जाएगी 35 ईयर। इस तरह से हमने सभी पर्सन के रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन को फाइंड कर लिया है। अब क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है which of the following combination is true. A option पे गिवन है Anko का जो बर्थ ईयर है वो 1959 है और उसे Mango पसंद है, तो अगर हम ईयर देखें टेबल में तो 1959 में तो उसका बर्थ ईयर है बट उसे Grapes पसंद है, मीन्स ये कॉम्बिनेशन जो है वह इनकरेक्ट हो गया। अगर हम बी ऑप्शन पे देखें तो ईयर गिवन है Viraj का बर्थ ईयर 1983 है और इसे apple पसंद है, तो Viraj का यहाँ पर बर्थ ईयर 1938 गिवन है जो कि हमने फाइंड किया है, मीन्स ये ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो गया। सी ऑप्शन पे गिवन है charu का बर्थ ईयर 1962 है और इसे Cherry पसंद है, तो अगर हम देखें हाँ charu का जो बर्थ ईयर हमने फाइंड किया है वो 1962 फाइंड किया है और इसे Cherry फ्रूट पसंद है, मीन्स ये सी जो डाटा दिया है वह बिल्कुल करेक्ट है। डी ऑप्शन को चेक करें तो डी ऑप्शन पे गिवन है Monika का जो बर्थ ईयर है वह 1995 है और इसे Mango पसंद है, जबकि जो कॉम्बिनेशन है उस पे बर्थ ईयर तो करेक्ट है बट fruits जो है Grapes गिवन है, मीन्स यह ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो गया। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।